दोस्तों CIT appeal पे दो वीडियो डाली थी मैंने, एक आपका अगर आपका एक्सपार्टी ऑर्डर हो जाए और अगर आपके एक्सपार्टी ऑर्डर तो नहीं हुआ लेकिन income tax ऑफिसर ने एडिशन कर दी है। दोनों वीडियो जरूर देख लेगा इस वीडियो के बाद, क्योंकि इससे लिंक है ये। और आज बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ मैं, मैं इस वीडियो में कहा भी था कि मैं आपको Statement of Facts बनाना सिखाऊंगा। आज आपको पता चलेगा असली में कि CIT appeal file करते वक्त कितना बारीकी का काम है, किन किन चीज़ों को देखा जाता है। अब जब मैं स्टार्ट करूंगा अपना Statement of Facts, तो हमेशा ध्यान रखिए मेरे हिसाब से कम से कम दो से तीन पेज का जरूर बनाइए। ये मत सोचिए मैंने आईटीओ को क्या दिया, ये मत सोचिए मैंने आईटीओ के पास क्या अवेलेबल है। आपको मान के चलिए बिल्कुल फ्रेश माइंड से इसमें एक एक चीज़ लिखनी है। अब मैं क्या लिखूंगा, सबसे पहले बताऊंगा प्रोफाइल ऑफ एप्लीकेंट। एप्लीकेंट मतलब मान लो मेरा केस था, एडिशन हो गई है, मैंने कैश जमा कराया था एक करोड़ रुपया, एक करोड़ रुपया एडिशन कर दिया और उसके ऊपर एक करोड़ का टैक्स बन गया इंटरेस्ट मिला के। तो मैं बताऊंगा कि मैं सचिन हूँ, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं यहाँ रहता हूँ, मेरा ये प्रोफाइल है, है ना। उसके बाद बताऊंगा मैंने आईटीआर फाइल करी, कि मैंने आईटीआर फाइल करी है, इतने रुपये से आईटीआर फाइल करी, ऐसा ऐसा करा, सब बताऊंगा उसमें। अगर आईटीआर फाइल नहीं करी तो क्यों नहीं करी ये लिखूंगा। मैंने आईटीआर फाइल नहीं करी है क्योंकि मेरी जो कंप्यूटेशन इनकम थी या मेरी इनकम थी इन लिमिट से कम थी। सारे फैक्ट बताने हैं जो भी पड़ेगा, क्योंकि मैंने बोला हूँ कि ये सुप्रीम कोर्ट तक जाते हैं, सीएम रहते हैं, आप चेंज नहीं कर सकते इनको, इसीलिए। फिर आता हूँ मैं फैक्ट बताऊंगा केस का। मेरा इसी में एक पेज भर जाता है, आपको लगता होगा सिंपल सा लिख दिया सचिन नाम है, ऐसा नहीं है। अब केस के फैक्ट कैसे, सबसे पहला नोटिस जो आपके पास है उसके बारे में बताया जाएगा और आपने जो रिप्लाई दिया वो दिया जाएगा और आईटीओ ने क्या कंक्लूजन लिया वो लिया जाएगा। हो सकता है आपके पास पहले एक सौ तैंतीस छः आया हो केस से पहले, आपके पास वन फोर्टी टू वन आया हो, आपने उसका रिप्लाई दिया हो। आप लिखोगे कि मेरे पास एक सौ तैंतीस छः आया उस डेट को, मेरे से यही पूछा गया था, मैंने रिप्लाई दे दिया, फिर आईटीओ ने ये निष्कर्ष निकाला उसका। ऐसी सिक्योरिटी का नोटिस आया है, जितना भी क्वेश्चन आए वो, जितने भी आपने रिप्लाई फाइल करे वो। मैं फिर कह रहा हूँ, जब हम Statement of Facts बनाते हैं उसके अंदर फ्रेश सब चीज़ें ए टू जेड लिखनी पड़ती हैं। आप ये मत सोचिए कि एक सिक्योरिटी का नोटिस तो पता ही है उसको, CIT appeal भी तो income tax का आदमी है, ये भी पता है, ये भी पता है, ये भी पता है, जो ऑर्डर आया वो भी पता है, जो रिप्लाई मैंने फाइल करा वो भी पता है, मैं दोबारा क्यों लिखूँ ना। मैं फिर कह रहा हूँ, ऐसी चीज़ लिखनी चाहिए किसी को पढ़ के पीछे कभी भी कागज़ ना देखने पड़े, किसी के पास टाइम नहीं है। एक जगह पे CIT appeal को चाहिए, सेमी जुडिशियल पावर होती है उसके पास, कोर्ट की तरह ही होता है वो, ऐसा नहीं वो आपकी फाइल पलटेगा, एक पेज पे सारा कुछ समझ में, मतलब एक पेज में मतलब है एक जगह पे समझ में आना चाहिए। और जितने भी ऑर्डर हैं डिफेक्ट के वो आपको उसमें लिखने पड़ते हैं। बताता हूँ कैसे, कि भैया ऑर्डर को पूरा बारीकी से पढ़ा, ऑर्डर में क्या क्या कमी है वो। अब ऑर्डर में क्या क्या कमी हो सकती है ये मैं आपको बता देता हूँ। डिफेक्ट्स, जो नोटिस आया उसकी टाइम लिमिट चेक करिए। मैंने बहुत बार देखा है नोटिस 148 के अंदर शुरुआत में जो आता है सात दिन का मिनिमम टाइम है, कई केसेस में दो दिन का टाइम ही दिया गया है। लोग छोटी छोटी बारीकी एक पॉइंट से, सिर्फ एक एक पॉइंट से पूरे पूरे एक एक करोड़ के टैक्स बचाए हुए मैंने। पूरा बारीकी से जब पढ़ा तो पता चला यार दो दिन का टाइम दिया हुआ है, लॉ में लिखा हुआ सात दिन का। अगर ये नोटिस कैंसिल हो गया तो मेरा पूरा पूरा केस भी कैंसिल हो जाता है एक नोटिस के बेस पे, ये ध्यान रखना है। मेरा रिप्लाई सुना या नहीं सुना या पार्ट सुना, मैं लंबा चौड़ा रिप्लाई बनाया लेकिन आईटीओ ने क्या लिखा, मैं एक्सेप्ट नहीं कर रहा, या उसमें एडिशन कर दी या उसको पूरा प्रॉपर नहीं पढ़ा। वो पॉइंट हमें Statement of Facts में बताना पड़ता है कि मैंने रिप्लाई दिया था तेईस तारीख को, उसमें मैंने ये पॉइंट लिखा, लेकिन income tax ऑफिसर ने उस पॉइंट को कंसीडर नहीं करा। ये बात आप income tax ऑर्डर में भी चेक कर सकते हो, पूरे ऑर्डर में कहीं भी इसके बारे में नहीं लिखा। हम बताना चाह रहे हैं कि income tax ऑफिसर ने किन किन बातों की गलतियां करी, ध्यान नहीं दिया। रॉन्ग सेक्शन में एडिशन कर दिया है या सेक्शन ही मेंशन नहीं करा। मेरे बारे में लिख दिया कि एक करोड़ रुपए कैश जमा कराया था जी सचिन ने। जिस तरह की वीडियो बना रहा हूँ ना, सही बताऊँ income tax वाले मेरा केस खोल के एक करोड़ का एडिशन कर ही देंगे, कहेंगे तुम क्या क्या बनाते रहते हो। तो उसने क्या लिखा, सेक्शन सेवेंटी के अंदर एडिशन कर दी या सेक्शन सिक्सटी एट में एडिशन कर दी। हर एक एडिशन का एक प्रॉपर सेक्शन होता है। भाई गलती मैं कर रहा हूँ, क्या income tax वाला मुझे बताएगा भी नहीं कि तू किस सेक्शन में गलती कर रहा है, क्या कुछ भी लिख देगा? अगर सेक्शन नहीं लिखा तो इसका मतलब उसको ये तक नहीं पता कि किस सेक्शन में एडिशन होनी थी, तो मेरा असेसमेंट क्या कर रहा है भाई। तो ये दो पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट हैं। Show cause notice not issued, ये सारे पॉइंट हैं जो हम ऑर्डर में ढूंढते हैं। बहुत सारे पॉइंट ऐसे हैं, मैं मेन मेन बता रहा हूँ। एडिशन कर दी सीधा, मेरे से पूछा है कैश कहाँ से आया एक करोड़ का, और अगली बार ऑर्डर आ गया, क्या मुझे फाइनल शो कॉज नोटिस नहीं देगा? वो बताएगा नहीं कि भैया आपसे मैंने पूछा था, आपने मुझे रिप्लाई दे रहा, इस रिप्लाई के अंदर ये ये कमियां हैं, ये ये एविडेंस चाहिए थे, क्यों ना मैं आपका एक करोड़ को एडिशन कर दूं, किसमें, सेक्शन सिक्सटी एट में। क्या कुछ मेरे पास ऐसा आया है या उसे अपनी मनमानी से मुझे मतलब अपॉर्चुनिटी मिली या नहीं मिली? इसके अंदर ये नहीं है कि उसने दिमाग में अपने रख लिया कि मुझे तो ऑर्डर पास करना है, कैश को एडिशन करना करना है। आपको प्रॉपर अपॉर्चुनिटी देनी पड़ेगी, यानी कि मुझे प्रॉपर मौका मिलना चाहिए अपनी बात कहने का, यार ध्यान रखना है। शोकॉज नोटिस और एडिशन में फ़र्क है। शोकॉज तो आया था मेरे पास कैश के लिए, और जब ऑर्डर आया तो उसके अंदर मेरी कैपिटल भी ऐड कर दी, प्रॉपर्टी भी ऐड कर दी, दो दिन पेमेंट थी वो भी ऐड कर दी। ये फ़र्क नहीं होना चाहिए। कुछ कुछ हो रहा है मेरे से, यानी कि लड़की, लड़की दिखाई कोई और, शादी दिखा दी किसी और से, ऐसा नहीं होना चाहिए। लिमिटेड सिक्योरिटी का केस था या कंप्लीट का था, पता नहीं, लोग भूल जाते हैं। मैं कितने सारे मेरे पास केस आते हैं, मैं देखता हूँ केस था लिमिटेड सिक्योरिटी का और एडिशन करी हुई है कोई और सी, एक हेयरिंग में केस निकल जाते हैं। वो जो आईटीओ की फाइंडिंग्स हैं वो पढ़नी है।
कई बार वो लिखता है reply not acceptable hence additions. अरे भैया एक्सेप्टेबल नहीं ऐसे लिख देगा कोई भी क्या? बताना पड़ेगा क्यों नहीं एक्सेप्टेबल, क्या सिंगल लाइन से मेरी एक करोड़ की एडिशन कर देगा कोई क्या? प्रॉपर बताएगा। तो इन चीज़ों का ये जो पॉइंट है मैंने बताया है, इनका थोड़ा सा ध्यान रखना है CIT appeal के टाइम पर। थोड़े बहुत मैंने बता दिए हैं आपको Statement of Facts के बारे में। अब ग्राउंड्स ऑफ appeal मैंने कुछ लिंक दे दिया है, दो तीन मैंने सबमिशन बना रखे हैं, तो आप उनकी हेल्प ले सकते हो कि मैं किस तरह बनाता हूँ। गूगल ड्राइव से लिंक है तो आप ले लीजिएगा, एक कैश डिपॉजिट का, एक प्रॉपर्टी का, एक और वो डाल दिया मैंने। कुछ और चाहिए तो बता देना, मैं कोशिश करूँगा कि आपको वो प्रोवाइड करा दूँ। अब ग्राउंड में क्या है, जितने भी डिफेक्ट्स होते हैं नोटिस के अंदर ऑर्डर के अंदर, हम यहाँ पे चैलेंज करते हैं और इसी के बेस पे आगे डिटेल में दो दो पेजों का सबमिशन बनता है हर एक ग्राउंड का, जिसे हम बोलते हैं पेपर बुक। अब जैसे हम लिखते हैं notice is bad in law, short में जाता है, हम कहते हैं नोटिस गलत है, जो दो दिन वाला केस है ना। अब यहाँ पे मैं पूरी कहानी लिखूंगा उसके बारे में कि नोटिस आया, ये डेट थी, लॉ के बारे में लिखूंगा कि लॉ में सात दिन का टाइम था, इसने ये करा, फिर इसमें कुछ केस लॉस डालूंगा। केस लॉ सबसे important point, judgement supreme court, high court, I T judgement डालूंगा कि देखो जी मैं जो बात कह रहा हूँ ना, कोर्ट भी वही बात कह रहा है। केस लॉ डालते ही नहीं लोग, पता नहीं क्यों डालते। एडिशन जो बैड इन लॉ है, यानी कानून के अंदर ठीक नहीं है, केस लॉ डालूंगा। गलत सेक्शन के अंदर एडिशन करी गई है, केस लॉ डालूंगा। प्रॉपर अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, जो एक्सपार्टी ऑर्डर होते हैं, या मेरे पास चौबीस तारीख को शोकॉज नोटिस आया, चौबीस दिसंबर को, छब्बीस तारीख को कहा कि रिप्लाई फाइल कर दो, सत्ताईस को ऑर्डर पास हो गया, सत्ताईस दिसंबर को। अब उससे पूछो भैया चौबीस तारीख को तूने मुझे दिया तीन चार बजे नोटिस, पच्चीस दिसंबर की सरकारी छुट्टी है, मैं ऑफिस जाऊंगा नहीं रिप्लाई फाइल करने, छब्बीस को तूने मौका दिया है, सत्ताईस को ऑर्डर पास कर रहा है, तो एक दिन में क्या उखाड़ लूँगा मैं? तो ये इस पॉइंट में आ जाएगा कि प्रॉपर अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, पूरा पूरा ऑर्डर कैंसिल हो सकता है इस गलती पे। आप अपने चेक कर लेना, बहुत सारे केसों में ऐसा हुआ हुआ है, मेरे साथ भी हुआ हुआ है और मैं वहाँ पे जीता हुआ भी हूँ। तो ये थी कुछ बारीकियाँ Statement of Facts और ग्राउंड्स ऑफ appeal की, जो हम appeal बनाते वक्त ध्यान रखते हैं। पूरी तीन वीडियो सीरीज में अपलोड हो चुकी हैं, उन तीनों को जरूर देख लीजिएगा। और फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सिर्फ इसी चैनल पे आपको प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के प्रैक्टिकल सोल्यूशन मुझसे मिलेंगे। और सिर्फ ये चैनल है जहाँ पे मैं हर महीने के पहले संडे को बारह बजे लाइव आता हूँ और आपकी सारी क्वेरी को सॉल्व करता हूँ। आप चाहते हैं इसमें मेरी कोई हेल्प लेना, ईमेल आईडी फ़ोन नंबर है, आप मुझसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि लोगों को पता चल जाए कि भैया प्रैक्टिकली काम को करते कैसे हैं। सिर्फ लोग तो एक फाइल दे दी, तेरे पास फाइल है CIT appeal की, दियो जरा यार कॉपी पेस्ट करनी है, ये नहीं होना चाहिए। जल्द मिलूंगा एक वीडियो के साथ, तब तक नमस्कार।